हो हो तो कैसे हो आप सब? तो यार आज का जो हमारा टॉपिक है वह आपको उत्प्लावकता। तो उत्प्लावकता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है उत्प्लावकता। तो यहाँ पर अगर इंग्लिश में बात करें तो यहाँ पर फ्रेंड्स लिखा क्या हुआ है आप देखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है flotation. तो flotation क्या होता है, उसका हिंदी क्या होता है, इसका उत्प्लावकता होता है। तो आज का हमारा बेसिकली टॉपिक है यह जानना है कि उत्प्लावकता आखिर होता क्या है। इंग्लिश में बात करें तो फ्लोटिंग, फ्लोटिंग नहीं flotation, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको तो यह क्लियर करूंगा कि यार अगर इस वीडियो से अगर आप नहीं समझ सकते यह, तो आप वीडियो के नीचे ना कुछ भी लिख कर जा सकते हैं। चलिए तो वीडियो स्टार्ट होता है और स्टार्ट करने से पहले छोटी मोटी जानकारियों को हम दिखलाते हैं जो कि आप सब यहाँ पर परिचित ही होंगे। तो यहाँ पर जो आपके सामने पदार्थ दिख रहे हैं, जैसा कि आपको दिख रहा होगा गीली मिट्टी, ओहो यहाँ पर क्या दिख रहा है गीली मिट्टी, और इसके बाद आटा दिख ही रहा है, और इसके बाद गीली चावल, और इसके बाद यहाँ पर चॉक, और इसके बाद रुई, और इसके बाद सूखे पत्ते, और इसके बाद कंकड़, और इसके बाद प्लास्टिक की गेंद, ठीक है, और कागज़ की नाव, और लकड़ी का टुकड़ा, और प्लास्टिक का बर्तन तथा अन्य चीज़ प्लास्टिक की। तो यहाँ पर मैं जितने सारे चीज़ों का यहाँ पर मैं आपको दिखलाया हूँ, यह तो आप सबका तो मतलब लगभग जानते ही जानते होंगे कि यह सब क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गीली मिट्टी, आटा और गीली चावल, चौक, रुई, सूखे पत्ते और कंकड़, प्लास्टिक की गेंद, कागज़ के नाव, लकड़ी का टुकड़ा और प्लास्टिक का बर्तन तथा अन्य चीज़ प्लास्टिक का। तो यह बेसिकली हमको दिखाने का मतलब क्या है, तो चलिए अब हम आपको समझाते हैं कि यह हम आपको दिखलाएं तो दिखलाएं क्यों। तो यहाँ पर एक तालाब है, यहाँ पर एक क्या है तालाब है, और तालाब में ना बहुत सारे यहाँ पर पानियाँ भरे हुए हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे क्या भरे हुए हैं, पानी के पानी, मतलब यहाँ पर पानी ही पानी है। तो यहाँ पर पानी ही पानी है, तो पानी ही पानी है, यह क्या है एक तालाब है। एग्जाम्पल समझिए, यह क्या है एक तालाब है, और तालाब में आप पानी है तो पानी है, ठीक है। तो तालाब में पानी है तो मेरे साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर गीली मिट्टी है। तो गीली मिट्टी अगर इस तालाब में अगर पानी में अगर हम डालेंगे तो क्या यह तैरेगा? नहीं तैरेगा। और आटा को
समझिए कि उत्प्लावकता में होता क्या है कि कोई भी पदार्थ अगर पानी में तैरता हो तो तैरने वाले पदार्थ को उत्प्लावकता पदार्थ कहते हैं।
को डालेंगे तो क्या यह तैरेगा, क्या आप बता सकते हैं? और गीली चावल को हम डालेंगे तो क्या यह तैरेगा इसमें? और चौक, रुई, सूखे पत्ते, कंकड़, प्लास्टिक की गेंद, कागज़ इत्यादि, ये सब हम इसमें अगर डालेंगे तो क्या कौन कौन से पदार्थ ऐसे हैं जो इसमें क्या करेंगे, आपको तैरेंगे। तैरे कहने का मतलब ऊपर ऊपर इसको ऊपर चलेंगे।
तो आप तैरना तो जानते ही होंगे कि तैरना किसको कहते हैं। अगर इसमें से कोई भी चीज़, इसमें से अगर कोई भी पदार्थ या जितने भी पदार्थ इसमें से अगर कोई ना कोई अगर इसमें अगर तैरते हैं, इस जल में अगर आपको तैरते हैं तो समझ लीजिए कि वह क्या है, आपको flotation है, यानी क्या है, उत्प्लावकता है। तो उत्प्लावकता हम किसको कहेंगे, यानी पानी में तैरने वाले पदार्थ को हम क्या कहेंगे, उत्प्लावकता। तो यहाँ पर जितने भी पदार्थ हैं, अगर इन पदार्थों में से अगर कोई पदार्थ पानी में तैरता है तो वह क्या कहलाएगा, उत्प्लावकता, यानी क्या कहलाएगा, flotation. तो प्लास्टिक की गेंद सबसे पहले तो आप सबको पता ही है यह क्या करेगा, प्लास्टिक का बर्तन इसमें क्या होगा, तैरेगा ही तैरेगा। और इसके बाद कागज़ का नाव भी तैरेगा और लकड़ी का टुकड़ा भी तैरेगा और प्लास्टिक की गेंद और कंकड़ तो आप समझ ही रहे हैं यह क्या होगा, यह डूब जाएगी। और इसके बाद सूखे पत्ते भी क्या होगी, इस पर ना तैरेगी। और इसके बाद रुई और चॉक ये सब, ठीक है। तो यहाँ पर ये सब पदार्थ जितने भी हैं अगर इस पानी में तैरेंगे ना तो वही आपको कहलाता है, कहलाता है flotation. यानी अगर इसका अगर हम परिभाषा देखें तो कुछ इस प्रकार की है। तो परिभाषा क्या है आप देखने का प्रयास कीजिए। तो परिभाषा में लिखा क्या हुआ है कि जल में तैरने वाले पदार्थ को हम क्या कहते हैं, उत्प्लावकता, यानी कह सकते हैं flotation. तो अगर आपको यह समझ आई है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है वहाँ पर PDF, और आप वहाँ से ले लेना, ठीक है। तो आपको उत्प्लावकता यानी flotation आपको समझ आई कि नहीं आई, यानी कह सकते हैं जल में तैरने वाले पदार्थ को हम क्या कहते हैं, flotation, ठीक है। तो यह बात अगर आपको समझ आई है तो वीडियो को लाइक कर देना और चलिए मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ, और बने रहिए और जुड़े रहिए। Bye bye, take care, best of luck.